दे दी हमें बर्बादी बिना खड़ग बिना ढाल, हरियाणा के लाल तूने दिल्ली को कर दिया कंगाल, और खुद भाग गया गुजरात और हिमाचल और दिल्ली को कर दिया कंगाल और खुद हो गया माला माल।
किस पार्टी को सपोर्ट करने आए हैं?
भारतीय जनता पार्टी, मोदी जी की पार्टी।
अच्छा,
जनता मन बना चुकी है कि इस बार एमसीडी के अंदर भी जो है केजरीवाल जी को लेके आना।
बिल्कुल जी, भाजपा आएगी, तय भाजपा, जय भाजपा।
बीजेपी की बनेगी।
मोदी आएगा, मोदी।
इसकी इतनी हालत खराब हो रही है केजरीवाल की, किसने इतनी कमियां की हैं।
झाड़ू गई कांग्रेस के हाथ में।
केजरीवाल झूठ फरेब का घर है और बस उसकी कहानी खत्म हो चुकी है।
आम आदमी खुद को तो संवार ले।
दिल्ली के चप्पे चप्पे की खबरों पर हम रखते हैं पैनी नजर। अब आप इन्हीं खबरों को देख सकते हैं हमारी ऐप पर। तो फिर देर किस बात की है, जल्दी जाइए प्ले स्टोर पर और जाकर डाउनलोड करिए तेज़ तर्रार की ऐप को।
नमस्कार, आप देख रहे हैं तेज़ तर्रार और मैं हूं आपके साथ आफरीन खान। जैसा कि आप जानते हैं कि एमसीडी चुनावों का ऐलान हो चुका है। 4 दिसंबर को ये चुनाव होने हैं और उसका जो अभी नामांकन प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो चुकी है। इस वक्त हम आप लोगों को लेकर पहुंचे हैं वेस्ट जोन के अंतर्गत आने वाले राजौरी गार्डन इलाके में और आप देख सकते हैं कि जो नामांकन की प्रक्रिया है वो यहाँ पर प्रारंभ हो चुकी है। तमाम कैंडिडेट्स जो है अपना नामांकन करके आ रहे हैं, कुछ जा रहे हैं, तो इसी तरीके का जो माहौल है वो बना हुआ है। कुछ लोगों से जुड़ेंगे और जानेंगे कि इस बार चुनावी मुद्दा क्या होने वाला है और किस तरीके की तैयारी उन्होंने की है, क्या लगता है उनको कि इस बार कौन सी पार्टी जो है अपना डंका यहाँ पर बजाने वाली है। तो कुछ लोग मिलेंगे, उनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
सुरेंद्र सेतिया।
ये बताइए कि इस बार नामांकन जो है आप लोग करके अभी आ रहे हैं मेरे ख्याल से, तो कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा इंतजाम है, किसी तरह की भी किसी को भी मेरे को दिक्कत नहीं हो रही है।
क्या लग रहा है आपको इस बार जीतेगी आम आदमी पार्टी एमसीडी में?
आम आदमी पार्टी दिल्ली के अंदर जनता, दिल्ली की जनता मन बना चुकी है कि इस बार एमसीडी के अंदर भी जो है केजरीवाल जी को लेके आना। उन्होंने पूरा मन दिल्ली की जनता ने बना लिया।
मतलब 15 साल में जो है बीजेपी से तंग आ गई जनता।
बिल्कुल पूरी तरह से तंग आ गई जी। हर व्यक्ति की जबान के ऊपर एक ही बात है कि अब एमसीडी के अंदर भी केजरीवाल जी आएंगे और दिल्ली के अंदर जो है और विकास कार्य होंगे, क्योंकि आज 15 साल के अंदर जो दिल्ली के हालात हो गए हैं, दिल्ली के अंदर एमसीडी की इतनी बुरी हालत है कि आप ये देख लो कि जो सफाई कर्मचारी हैं उनके लिए एमसीडी के अंदर पैसा नहीं है। दिल्ली के अंदर जो है अपनी एमसीडी की जो डिस्पेंसरी हैं उनके लिए डॉक्टरों के लिए पैसा नहीं है, स्कूलों के लिए टीचर के लिए स्कूलों के अंदर पैसा देने के लिए नहीं है, डेवलपमेंट करने के लिए जो है एमसीडी के पास पैसा नहीं है। तो ये ऐसे हालात इन्होंने बना दिए हैं, तो ये सब जनता देख रही है, इसीलिए अब आने बिल्कुल बदलाव करेंगे।
आम आदमी पार्टी और भाजपा के बीच जो टक्कर है वो धमाकेदार देखने को मिल रही है, क्योंकि यही दो पार्टियां मानी जा रही हैं अभी जो एक दूसरे को कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही हैं। तो अब इंतजार करना होगा 7 दिसंबर का, क्योंकि 7 दिसंबर को ही इस चुनाव का नतीजा आएगा कि आखिर जनता ने किस पार्टी को चुना है। आप जरूर बताइएगा, बीजेपी की बनेगी?
मोदी आएगा, मोदी।
मोदी जी कहाँ आएंगे, वो तो प्रधानमंत्री है ना।
वो आएगी।
अच्छा, बीजेपी को पसंद करते हैं आप?
हाँ।
क्या बात है, क्या पसंद आता है बीजेपी के कामों में आपको?
वो काम जैसे मकान दे देता है, बना देता है मोदी।
अच्छा, एमसीडी चुनाव तो साफ सफाई को लेकर है ना, एक तरह से कहें साफ सफाई है, साफ सफाई को लेकर ये वाला चुनाव हो रहा है। साफ सफाई है आपके इलाके में?
केजरीवाल बिल्कुल साफ सफाई है।
होती है?
होती है।
नहीं होती।
नहीं होती है।
कहाँ रहते हैं आप?
हम रघुवीर नगर रहते हैं।
बिल्कुल सफाई नहीं है?
सफाई नहीं होती। आप आके एक बार देखो वहाँ पे, फिर पता चल जाएगा।
फिर भी आप बीजेपी को चुनना चाहते हैं?
नहीं नहीं, हम तो जो पूरी जनता देखे कि कौन सा अपना नेता सही है।
जनता को साथ लेकर चल रहे हैं हम, जनता को मिलकर साथ चलेंगे और मिल काम करके हम आगे बढ़ाएंगे।
कि नेता अच्छा नेता मिलता ही नहीं है।
वोट किसे देंगे?
अभी आपको भी नहीं पता हमें
और तो आप देखते हैं वोट किसको देना किसको नहीं देना।
अरे बता दीजिए ना किसको देंगे।
बीजेपी को ही देंगे हम।
अच्छा, गंदगी है फिर भी बीजेपी को वोट देंगे?
गंदगी है तभी हम देंगे। क्योंकि इसलिए ऐसा है कि
क्यों ऐसा क्यों?
बीजेपी ने बहुत आगे काम किए
बीजेपी अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत सुरक्षा कर रहे हैं, और केजरीवाल ने थोड़ा हल्का चल रहा है।
ये चुनाव तो साफ सफाई को लेकर है ना, इसमें सुरक्षा कहाँ से आ गई?
अच्छा, अब तो ये समझ लो आप है ना, ये वोट आ गया, 5 तारीख को वोट चल रहे हैं, वोट में तो अब सभी सफाई तो करेगी, उसके अलावा कोई आगे नहीं, तब करेंगे।
अभी टाइम आता है तब करेंगे सफाई, तब नहीं होता।
अब
तो ये बीजेपी तो कर रही है, फिर भी बीजेपी को
बीजेपी
बीजेपी कर रही है,
वोट देंगे?
मैं तो बीजेपी को ही देना है वोट, बस खाली और कोई नहीं।
अब बीजेपी को ही देना हमें। अब केजरीवाल हमारे पक्ष में नहीं है, केजरीवाल ने कुछ अच्छा काम नहीं किया, उसने एक के साथ एक मिलाया।
अच्छा, अरे 15 सालों से तो बीजेपी संभाल रही है एमसीडी को,
बीजेपी के में साथ बीजेपी को ही हम देंगे वोट, देंगे, हारे या जीते तब भी देंगे।
फिर भी बीजेपी को देंगे, काम नहीं करे तभी बीजेपी को देंगे। क्या बात है, बहुत बढ़िया। चाहे बीजेपी कोई काम ना करे, कबूल कर रहे हैं हमारे इलाके में गंदगी है, सब कुछ है, लेकिन वोट बीजेपी को ही देंगे। तो देखिए कुछ और भी जो है लोग हमें यहाँ पर मिल चुके हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। इस बार किस पार्टी को आप अपना मतलब टक्कर कौन सी पार्टी दे रही है आपकी पार्टी को?
अब हमारी भारतीय जनता पार्टी के सामने कोई है नहीं जो टक्कर देगा, कोई भी नहीं है जी, है ही नहीं।
कोई भी नहीं है। आम आदमी पार्टी को आप मान ही रहे कहीं
आम आदमी पार्टी है ही नहीं,
बिल्कुल गई झाड़ू के हाथ में, झाड़ू गई कांग्रेस के हाथ में, झाड़ू वापसी कांग्रेस के हाथ में गई है।
अच्छा,
और बीजेपी आगे आ रही है टक्कर
मतलब आपको लग रहा है कि आपकी जीत तय है? बिल्कुल
बिल्कुल 200% श्योर है सब।
पक्का बीजेपी एकदम।
भारतीय जनता पार्टी का ही परचम लहरेगा दिल्ली के अंदर, ये तय है।
झूठ और फरेब के आगे ज्यादा टाइम नहीं चलता। केजरीवाल झूठ फरेब का घर है और बस उसकी कहानी खत्म हो चुकी है।
ठीक है। अभी लौटती हूँ आपके पास। क्या नाम है मैम आपका?
शशि तलवार।
इस बार कितना जोश है इस बार के चुनाव को लेकर?
इस बार बहुत जोश है, कार्यकर्ताओं में भी जोश है, क्योंकि एमसीडी में बीजेपी ही आएगी।
फिर से 15 साल बाद फिर आप एक बार आने वाले हैं?
बिल्कुल हम आने वाले हैं।
अच्छा, कई आरोप लगाती रहती है आम आदमी पार्टी आपके ऊपर के अभी तक कूड़े के पहाड़ साफ नहीं हुए और भी कई चीजें हैं, तो उसको लेकर क्या कहना चाह रहे हैं आप?
पहले आम आदमी खुद को तो संवार ले, जो शराब के ठेके खोले उसने, एक के साथ एक फ्री। यंग जनरेशन को क्या जवाब देना चाहती है कि तुम पियक्कड़ बनो, सड़कों पे पड़ो और उनके घर वाले परेशान हो। जो बेचारी घर में काम करती है हमारी झाड़ू पोछा, उनके वो खुद कहती है कि हमारा आदमी कोई काम नहीं करता, जो हम पैसे कमा के लाती हैं वो भी छीन के ले जाती है। किस लिए? नशा करने के लिए।
हमने कई इलाकों में दौरा किया तो कई लोगों को शिकायतें हैं कि उनके इलाके में गंदगी है, उसको लेकर आप क्या कुछ कहना चाहते हैं?
ऐसी कोई भी गंदगी नहीं है, आप हमारे वार्ड में आइए, मैं आपको दिखाती हूँ।
बेटा पूरी दिल्ली
कौन से वार्ड से आप?
रजौरी गार्डन 96 से आप आइए, कहीं भी कोई गंदगी नहीं मिलेगी आपको।
कूड़ा घरों से उठाने की गाड़ियां लगी हुई हैं आजकल, बीजेपी ने गाड़ियां लगाई है कि नहीं, पर आप खुद देखिए ना, आपके घर के बाहर भी सुबह जो है एक गाड़ी विजिट करती होगी, जो कहती होगी अपने घर का जो है कूड़ा उसमें डाल दीजिए, उसमें गीला कूड़ा सूखा कूड़ा दोनों का बनाया गया है।
नहीं, अभी कुछ लोग मिले थे, उन्होंने ये बात कही, मैं उन्हीं की बात।
तो ये सारे व्यवस्थाएं दी तो हैं बीजेपी ने।
और बीजेपी ने तो आप देखो ना ऑनलाइन सिस्टम दे दिया। जब आदमी पैदा होता है जन्म प्रमाण पत्र, मरता है मृत्यु प्रमाण पत्र, अब ऑनलाइन कर दिया। मतलब इतनी सुख सुविधाएं आम जनता के लिए कर दी कि अब उनको घर बैठे बैठे ये काम वो कर लेते हैं।
अच्छा, इस बार आपकी सरकार बनती है तो क्या वो कूड़े के पहाड़ हट जाएंगे यहाँ?
नहीं, कूड़े के पहाड़ के लिए आप देखिए, आपने इससे पहले आपने नोट नहीं करा, आप पहले कभी रोड पे चलते थे, आपके आगे एक ट्रक चल रहा होता था जिसके अंदर कूड़ा भरा होता था और आपको मुंह ढकना पड़ता था। लेकिन आपको क्या पिछले 1.5-2 सालों से नजर आ रहा है? आप देखें, अरे जितने भी कूड़े घर हैं उन कूड़े घरों के अंदर मशीनें लगाई गई हैं बड़ी बड़ी, जो उस कूड़े को जो है प्रेस करती है, प्रेस करने के बाद लेके जाती हैं, जिससे खाद बन रही है।
अच्छा, तो आपको लग रहा है आम आदमी पार्टी इस बार बीजेपी को टक्कर दे पाएगी या नहीं?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये तो अगली बार अपनी विधानसभा में नहीं दे पाएगी।
तो देखिए, यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट्स को सपोर्ट करने लोग पहुंचे थे, जो भी प्रत्याशी हैं जिन्होंने नामांकन किया है, उन लोगों से हमने बातचीत करने की कोशिश की, क्या कुछ उनका चुनावी मुद्दा है। कुछ लोग भी मिल गए जिनका कहना था कि वो बीजेपी को वोट देंगे। और एक चीज़ और आपको बता दूं जो मुझे यहाँ पर बड़ी अचंभित करती हुई नजर आई कि उनका कहना है कि हमारे इलाके में गंदगी है, लेकिन उससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें मोदी जी और योगी जी पसंद है तो वो बीजेपी को वोट देकर उन्हें जिताना चाहते हैं। वहीं जब बीजेपी कार्यकर्ताओं से बातचीत की गई तो उनका कहना था कि वो मानते ही नहीं है कि आम आदमी उनके लिए एक कड़ी टक्कर है। उनका कहना है कि 200% इस बार भी, यानी कि जिस तरीके से 15 सालों से एमसीडी में बीजेपी राज कर रही है, इस बार फिर से बीजेपी का ही जो है एमसीडी में राज देखने को मिलेगा। बहरहाल अब इसके लिए तो इंतजार करना होगा 7 दिसंबर का, क्योंकि 7 दिसंबर को ही चुनावी जो नतीजा है वो सामने आएगा और उसके बाद पता चलेगा कि किस पार्टी को दिल्ली की जनता ने अपना भरोसा दिया है और किस पार्टी ने जीत दर्ज की है, वो पता चलेगा 7 तारीख को। तो अब आने वाले 7 तारीख को देखना होगा कि दिल्ली की जनता का भरोसा कौन है और कौन इस बार दिल्ली को चमकाएगा। क्या फिर से बीजेपी जो है सत्ता में आएगी या फिर इस बार आम आदमी पार्टी अपना दमखम एमसीडी में दिखाएगी। बने रहिए हमारे साथ। आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। इस पूरी खबर को लेकर अपनी राय जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। दिल्ली से कैमरा पर्सन आकाश शर्मा के साथ मैं आफरीन खान।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।